Hello everyone and welcome to DSGuruji. Rajasthan GK most important question से जुड़ा ये वीडियो है और इस वीडियो के साथ ही शुरुआत करने जा रहे हैं एक नई सीरीज का जो rajasthan GK से जुड़ी हुई है। लेकिन इस सीरीज में हम जो भी क्वेश्चंस पढ़ेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आएंगे और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जुड़े होंगे राजस्थान के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स से। टॉपिक वाइज ये क्वेश्चंस होंगे और इसी तरह ये सीरीज चलाई जाएगी rajasthan GK, जो राजस्थान के जितने भी आगामी एग्जामिनेशंस हैं उन सभी के लिए। तो आज का जो ये टॉपिक है, ये टॉपिक है भौगोलिक परिदृश्य। इस टॉपिक में अपन राजस्थान के भौगोलिक परिदृश्य के बारे में अध्ययन करेंगे। भौगोलिक परिदृश्य में वो सभी चीज़ें आती हैं जो अपने को उस क्षेत्र में दिखाई देती हैं, जैसे कि राजस्थान का क्षेत्रफल क्या है, राजस्थान में भौगोलिक दशाएं किस तरह की पाई जाती है, वहाँ पर मृदा किस तरह की है, वहाँ की जलवायु किस तरह की है, उनसे जुड़े कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न इस वीडियो में करेंगे राजस्थान के भौगोलिक परिदृश्य से। और अगर आपको इन क्वेश्चंस के आंसर्स मालूम हैं तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके भी इनके आंसर्स बता सकते हो। तो शुरुआत करते हैं। सबसे पहला महत्वपूर्ण प्रश्न जुड़ा है रेगिस्तान से। अब रेगिस्तान से इसलिए जुड़ा ये प्रश्न आया है राजस्थान के भौगोलिक परिदृश्य में क्योंकि राजस्थान का अधिकांश जो भाग है वो रेगिस्तान से घिरा हुआ है। तो विश्व का सर्वाधिक सघन बनावट बसावट वाला रेगिस्तान कौन सा है? सर्वाधिक सघन बसावट वाले रेगिस्तान की अगर बात की जाए तो वो है थार का मरुस्थल। ये सर्वाधिक बसा हुआ मरुस्थल है। इसके बाद है राजस्थान के प्री कैम्ब्रियन चट्टानों का आधारभूत वर्णन किसने किया? प्री कैम्ब्रियन चट्टानें, जो कैम्ब्रियन काल से पूर्व की जो चट्टानें हैं, इसका जो वर्णन किया गया था, राजस्थान की जिन चट्टानों की बात की जा रही है, इसका वर्णन किया गया था एम हेरोन के द्वारा। सबसे आधारभूत वर्णन इन्होंने किया था और इनका ये जो वर्णन है सबसे ज़्यादा मान्य है। इसके बाद है यहाँ पर कथन दिए हुए हैं, सत्य कथन है। राज्य की ढाल मध्य की श्रेणियों से पूर्व में उत्तर से दक्षिण तथा पश्चिम से पूर्व की ओर है। अब देखिए ढाल की बात की गई है, वो भी मध्य की श्रेणियों से पूर्व में उत्तर से दक्षिण और पश्चिम में पूर्व से पश्चिम की ओर है। इसके बाद है मरुस्थल का ढाल उत्तर से दक्षिण एवं पूर्व से पश्चिम की ओर है। जो मरुस्थल का ढाल है वो उत्तर से दक्षिण है और पूर्व से पश्चिम की ओर है। अब इनमें कौन सा कथन यहाँ पर सही होगा? एक व दोनों और फोर्थ है उपयुक्त सभी। तो यहाँ पर जो है थर्ड ऑप्शन अपना करेक्ट होगा क्योंकि जो ढाल से संबंधित बात की जा रही है ये मध्य श्रेणियों से पूर्व में उत्तर से दक्षिण है और पश्चिम में पूर्व से पश्चिम की ओर ढाल है राजस्थान राज्य का। और राजस्थान के मरुस्थल के ढाल की अगर बात की जाए तो ये उत्तर से दक्षिण एवं पूर्व से पश्चिम की ओर है, ये भी सही है। तो थर्ड ऑप्शन अपना यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा।
राजस्थान के मरुस्थल की अगर बात की जाए तो उसी से जुड़ा यहाँ पर प्रश्न आया है। संदर्भ में कथन दिए हुए हैं। यहाँ पर 50 सेंटीमीटर औसत वर्षा होती है, 50 सेंटीमीटर औसत वर्षा होती है। अगर इस कथन की बात की जाए तो ये बात एकदम सही है। 50 सेंटीमीटर ही औसत वर्षा होती है और कभी-कभी सूखे की संभावना भी राजस्थान में बन जाती है, अकाल भी यहाँ पर पड़ता है और इसी के संदर्भ में यहाँ पर मरुस्थल भी है। वर्षा उत्तर से दक्षिण तथा पूरब से पश्चिम में कम होती है, एकदम सही है। वर्षा जब राजस्थान में पहुंचती है तो उसमें जो आर्द्रता होती है वो बहुत कम हो जाती है और जैसे जैसे वो आगे बढ़ती जाती है तो उसमें आर्द्रता कम होती जाती है और जिसके फलस्वरूप वर्षा की मात्रा भी घट जाती है। तो पहला कथन यहाँ पर एकदम सही है। यहाँ पाई जाने वाली सेवन लीलण घास, भुक्तियों की घासें, लगरिया काठ आदि पशुधन के लिए पौष्टिक और उपयोगी पोषण का काम देती है। तो ये तो एकदम सही है। जो सेवण घास होती है ये पशुओं के लिए बहुत ही ज़्यादा पौष्टिक मानी जाती है और इसके अलावा जो लीलण घास है और जो भुक्तियाँ की घासें हैं ये सभी चीज़ें पशुओं के लिए पौष्टिक हैं, उपयोगी हैं और इनको खिलाई जाती है। तो ये सेकंड कथन भी यहाँ पर एकदम सही है। इसके बाद है मरुस्थलीय क्षेत्र में अवशिष्ट एकांकी पहाड़ियाँ बहुत पाई जाती हैं जो इंसलबर्ग के नाम से जानी जाती हैं। मरुस्थलीय जो क्षेत्र है यहाँ पर अवशिष्ट एकांकी पहाड़ियाँ मिलती हैं। ये अवशिष्ट एकांकी पहाड़ियाँ होती हैं और इनको नाम दिया गया है ज्योग्राफी में इंसेलबर्ग। इंसेलबर्ग के नाम से इनको जाना जाता है। ये भी कथन यहाँ पर एकदम सही है। तो यहाँ पर तीनों ही कथन सही है, इसकी वजह से अपना जो फोर्थ ऑप्शन है वो इसमें करेक्ट हो जाएगा। व्याख्या भी यहाँ पर दी हुई है। मरुस्थल की जो पहाड़ियाँ हैं वो क्वार्ट्जाइट से, बलुए पत्थर से, क्वार्ट्जाइट ग्रेनाइट से आदि कठोर चट्टानों से ये निर्मित होती है मरुस्थलीय पहाड़ियाँ। जो एकांकी पहाड़ियाँ होती हैं उनको इंसलबर्ग कहा जाता है। अगला प्रश्न है, किस देश ने राज्य के मरुस्थल में ओवरसीज इकोनॉमिक कॉरपोरेशन फंड की सहायता से वृक्षारोपण की योजना को क्रियान्वित किया है? वो देश जिसने मरुस्थल में ओवरसीज इकोनॉमिक कॉरपोरेशन फंड ये फंड दिया है और इस फंड की सहायता से राजस्थान में वर्षारोपण की जो योजना है उसको क्रियान्वित किया है और वो देश है जापान, जिसने राजस्थान की वृक्षारोपण में हेल्प की है। और ये जो फंड है ये फंड है overseas economic corporation fund, OECF इसको शॉर्ट में कहा जाता है। अगला प्रश्न है, राजस्थान के धरातल की विशेषता नहीं है। राजस्थान का जो धरातल है उसकी विशेषता क्या नहीं है? यहाँ पर देखिए बीहड़ युक्त यहाँ पर पाया जाता है, बीहड़ युक्त धरातल यहाँ पर मिलता है।
बर्फीला मैदानी भाग। राजस्थान में रेगिस्तान है, बहुत अधिक गर्मी पड़ती है, रेतीली भूमि पाई जाती है। इसके अलावा भी अन्य तरह की मृदाएं यहाँ पर मिलती हैं, लेकिन कहीं पर भी बर्फीला मैदानी भाग राजस्थान में नहीं पाया जाता है। तो यही राजस्थान के धरातल की विशेषता नहीं है। बालू का स्तूपों से ढका हुआ है और उबड़ खाबड़ असमान है, मगर बर्फीला मैदानी भाग यहाँ पर नहीं है। सेकंड ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। इसके बाद अपना अगला प्रश्न है, फोसिल बालू का स्तूप होते हैं। फोसिल बालू का स्तूप, जो बालू का स्तूप होते हैं इनको इंग्लिश में सैंड ड्यून्स बोला जाता है। और जो फॉसिल्स बालू का स्तूप होते हैं ये एक तो स्थायी वनस्पति युक्त होते हैं, चूना युक्त होते हैं और इनमें ऑक्साइड की मात्रा भी पाई जाती है। ये इन तीनों चीजों से युक्त होते हैं फॉसिल बालू का स्तूप। यहाँ पर जो है फोर्थ ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। बालू का स्तूप बनने की आवश्यक दशा है। बालू का स्तूप निर्माण किस तरह से होता है? बालू का स्तूप जो बनते हैं उसका क्या मेन रीजन होता है? तो जो बालू का स्तूप बनते हैं वो एक तो बनते हैं रास्ते में अगर बाल हवाएं चल रही हैं और रास्ते में अगर कोई रुकावट आ जाती है तो वो जो वहीं एकत्रित हो जाता है स्तूप और वहीं स्तूप बन जाता है। इसके अलावा हवा में गति होती है, हवा में गति के कारण रुकावट आ जाती है और रुकावट आने से बालू का स्तूप जो बालू है वहीं एकत्रित हो जाती है और बालू का स्तूप तैयार हो जाती है। इसके अलावा जो विस्तृत क्षेत्र होता है उसके कारण भी बालू का स्तूप बनते हैं। फोर्थ ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। भूकंप की दृष्टि से राजस्थान को कितने जोन में बांटा गया है? भूकंप की दृष्टि से राजस्थान को कितने जोन में बांटा गया है? अत्यधिक महत्वपूर्ण प्रश्न है। और राजस्थान को भूकंप की अगर बात की जाए तो भूकंप की दृष्टि से राजस्थान को तीन जोन में बांटा गया है। राजस्थान और मध्य प्रदेश की सीमा पर दक्कन लावा पठार क्षेत्र में भैंसरोडगढ़ से बिजोलिया तक का उपजाऊ क्षेत्र क्या कहलाता है? राजस्थान का जो मध्य प्रदेश की सीमा है, राजस्थान और मध्य प्रदेश की, यहाँ पर एक क्षेत्र पाया जाता है दक्कन लावा पठार क्षेत्र। ये जो क्षेत्र है भैंसरोडगढ़ से बिजोलिया तक विस्तृत है और ये उपजाऊ क्षेत्र है। और ये जो उपजाऊ क्षेत्र है इसको जिस नाम से जाना जाता है वो नाम है ऊपरमाल। और ऊपरमाल में जो स्थित मेंढकी महादेव है ये एक दर्शनीय स्थल है। इसके बाद है उदयपुर की तस्तरी नुमा पहाड़ियां किस नाम से प्रसिद्ध हैं? उदयपुर की जो तस्तरी नुमा पहाड़ियां उदयपुर में पाई जाती हैं ये किस नाम से प्रसिद्ध हैं? तो उदयपुर की ये जो पहाड़ियां हैं ये पहाड़ियां प्रसिद्ध है गिरवा के नाम से। उदयपुर की पहाड़ियों को गिरवा के नाम से जाना जाता है, ध्यान रखिएगा आप इसको। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, एग्जामिनेशंस में काफी बार पूछा गया है। इसके बाद है राजस्थान में मरुस्थलीकरण प्रक्रिया के संदर्भ में क्या कथन, क्या अवधारणा सटीक है? जो राजस्थान में मरुस्थलीकरण है इसके संदर्भ में जो अवधारणा सटीक हो वही हमें बतानी है। तो एक देखिए, ये सूखे के कारण प्रारंभ होती है, तो सूखे के कारण या यूं कहे राजस्थान में स्टार्टिंग से ही मरुस्थल है, यहाँ पर रेगिस्तान पाए गए हैं, तो ये नहीं कह सकते कि सूखे के कारण प्रारंभ होती है, क्योंकि यहाँ पर सूखा ना हो तब भी यहाँ पर मरुस्थल पाया ही जाता है। इसके अलावा यह शुष्क क्षेत्रों में प्रारंभ व प्रसारित होती है। तो राजस्थान की अगर बात की जाए तो राजस्थान का अधिकांश भाग शुष्क ही है, हर जगह यहाँ पर मरुस्थल पाए जाते हैं, तो ये भी कोई इसकी सटीक अवधारणा नहीं मानी जा सकती है। ये हृदय स्थल से प्रारंभ व प्रसारित होती है, तो ऐसा भी कुछ नहीं है कि हृदय स्थल से प्रारंभ हुई हो। इसके अलावा एक और अवधारणा यहाँ पर है, यह अतिचारण, अतिहलन, निर्वनीकरण तथा मृदा व जल के अनुचित प्रबंधन के कारण प्रारंभ और प्रसारित होती है। और ये कथन एकदम सही है, क्योंकि अतिचारण करेंगे तो ग्रीनरी खत्म होगी, ग्रीनरी खत्म होगी तो जिसके कारण क्या है, मरुस्थलीकरण बढ़ेगा, निर्वनीकरण होगा उससे भी मरुस्थल बढ़ेगा, और मृदा व जल का जो अनुचित प्रबंधन किया जाता है जिसके कारण भी मरुस्थलीकरण बढ़ता है। तो ये अवधारणा यहाँ पर सही है, फोर्थ ऑप्शन करेक्ट होगा। राजस्थान के भौतिक प्रदेशों के संबंध में निम्नलिखित कथनों का परीक्षण कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। अब यहाँ पर कथन दिए हुए हैं, इनका परिरक्षण अपने को करना है और सही उत्तर इसमें बताना है। तो पहला कथन है, राज्य के 61.11% भू क्षेत्र में पश्चिमी रेतीले मैदान का विस्तार है। ये कथन एकदम सही है। राजस्थान का जो इकसठ पॉइंट एक एक प्रतिशत भू क्षेत्र है इसमें पश्चिमी रेतीला मैदान विस्तृत है, एकदम करेक्ट कथन है। इसके बाद है, राज्य के 9.60% भू क्षेत्र में अरावली पर्वतीय क्षेत्र का विस्तार है। राज्य के 9.7% क्षेत्र में अरावली पर्वतीय प्रदेश का विस्तार नहीं है, ये कथन यहाँ पर गलत है। राज्य के 23.03% भू क्षेत्र में पूर्वी मैदान का विस्तार है और ये कथन एकदम सही है। राजस्थान के लगभग 23% भूभाग पर पूर्वी मैदान पाया जाता है, ये कथन भी यहाँ पर सही है। राज्य के 6.37% भू क्षेत्र में दक्षिणी पूर्वी पठार प्रदेश का विस्तार है, तो ये भी कथन यहाँ पर गलत है। तो यहाँ पर जो कथन सही है वो है फर्स्ट और थर्ड, फोर्थ ऑप्शन इसमें करेक्ट हो जाएगा कूट के लिहाज से देखें तो। अगला प्रश्न है, अरावली की निम्नलिखित पर्वत चोटियों को उनकी ऊंचाई के आरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। अरावली की पर्वत चोटियां दी गई हैं और उनको उनकी ऊंचाई के हिसाब से आरोही क्रम में जमाना है। अब देखिए, फर्स्ट है कुंभलगढ़, जरगा, रघुनाथगढ़, अचलगढ़। रघुनाथगढ़, कुंभलगढ़, अचलगढ़, जरगा।
अचलगढ़, कुंभलगढ़, रघुनाथगढ़, जरगा और जरगा, अचलगढ़, कुंभलगढ़, रघुनाथगढ़। अगर इनको अपन उनकी ऊंचाई के आधार पर आरोही क्रम में व्यवस्थित करें तो सबसे पहले जो आएगी वो आएगी रघुनाथगढ़, रघुनाथगढ़ के बाद कुंभलगढ़, कुंभलगढ़ के बाद अचलगढ़ और अचलगढ़ के बाद आएगी आरोही क्रम में जरगा। तो सेकंड ऑप्शन इसमें अपना करेक्ट होगा। राजस्थान के लिए 1800 ईस्वी में सर्वप्रथम राजपूताना शब्द का प्रयोग किया गया और इस शब्द का प्रयोग किसने किया? तो राजस्थान के लिए सर्वप्रथम राजपूताना शब्द का प्रयोग किया गया था जॉर्ज थॉमस के द्वारा। फर्स्ट ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। Military memoirs of George Thomas पुस्तक के रचयिता का नाम बताइए। ये पुस्तक है राजस्थान से जुड़ी हुई है और आपको ये जो क्वेश्चन है इसका आंसर ध्यान रखना है क्योंकि बुक्स से जुड़े क्वेश्चंस एग्जामिनेशंस में पूछे जाते हैं। तो military memoirs of George Thomas जो पुस्तक है इसके लेखक हैं विलियम फ्रैंकलिन। ध्यान रखिएगा, फ्रैंकलिन द्वारा 1805 ईस्वी में लिखी गई इस पुस्तक को राजपूताना शब्द का सर्वप्रथम लिखित प्रमाण माना जाता है। यही राजपूताना शब्द का सर्वप्रथम लिखित प्रमाण भी है। राज्य के उन जिलों की संख्या कितनी है जिनकी सीमा न तो किसी राज्य से मिलती है और न किसी अन्य देश से? राज्य के वो जिले जिसकी सीमा न तो किसी राज्य से मिलती है और न ही किसी अन्य देश से मिलती है। तो इनकी जो सीमा है, 8 जिले ऐसे हैं जिनकी सीमा न तो किसी राज्य से मिलती है और न ही किसी अन्य देश से मिलती है। फोर्थ ऑप्शन अपने इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के कितने जिलों की सीमा गुजरात से लगती है? राजस्थान के वो जिले जिनकी सीमा गुजरात से लगती है, तो राजस्थान के 6 जिले ऐसे हैं जिनकी सीमा गुजरात से लगती है और उन 6 जिलों में आता है बाड़मेर, जालोर, सिरोही, उदयपुर, डूंगरपुर और बांसवाड़ा। ये 6 जिले जिनकी सीमा गुजरात से लगती है। इसके बाद है कथन यहाँ पर दिया हुआ है, कौन सा कथन यहाँ पर सत्य है वो हमें बताना है। फर्स्ट कथन है, राजस्थान का उच्चावचीय स्वरूप यहाँ की भूगर्भिक संरचना द्वारा निर्धारित एवं लाखों वर्षों से हो रहे अपक्षय, अपरदन एवं निक्षेपों का परिणाम है। तो ये एकदम करेक्ट है। राजस्थान का जो उच्चावचीय स्वरूप है यहाँ की भूगर्भिक संरचना द्वारा, इसके अलावा यहाँ पर जो परिवर्तन हो रहे हैं, अपक्षय हो रहे हैं, अपरदन हो रहे हैं और निक्षेप हो रहे हैं, उसके कारण ही ये बना है और उसी का ये परिणाम है। फर्स्ट कथन एकदम सही है। सर सीरियल फॉक्स के अनुसार मरुस्थल का दक्षिणी पश्चिमी एवं सिंध का निचली घाटी वाला भाग अपर टर्सरी, टर्शियरी युग तक समुद्र के नीचे रहा। ये भी कथन इनका, इनका कथन है ये और ये एकदम सही है।
ब्लैंडफोर्ड के अनुसार समुद्र के निरंतर पीछे हटने के परिणाम स्वरूप सिकुड़न क्रिया से उत्थित समुद्र तली ने मरुस्थलीय क्षेत्र को जन्म दिया, जिसका प्रमाण इस क्षेत्र की लवणीय झीलें हैं। ये भी कथन एकदम सही है, फोर्थ ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, सही कथन यहाँ पर अपने को बताना है। फर्स्ट है, मध्य अरावली क्षेत्र में अजमेर नगर के दक्षिणी पश्चिमी भाग में टोडगढ़ के पास सर्वोच्च चोटी गोरमजी है और इसकी जो ऊंचाई है वो है 934 मीटर और ये कथन एकदम सही है। अरावली श्रेणियों के मध्य मेवाड़ क्षेत्र में दर्रों, जिसे तंग रास्ते कहा जाता है दर्रों को, को नाल के नाम से जाना जाता है। ये भी एकदम सही है। जो मध्य मेवाड़ क्षेत्र है इसमें इनको नाल कहा जाता है, एकदम सही कथन है। गिरिपथ ढाल का निम्न भाग बजादा कहलाता है। जो गिरिपथ ढाल का जो निम्न भाग है वो बजादा कहलाता है। यह भाग जलोढ़ पंख से ढका होता है। ये भी कथन सही है, तीनों ही कथन सही है, उपरोक्त सभी इसमें करेक्ट होगा। सुमेलित करना है यहाँ पर क्षेत्रफल के आधार पर कौन से जिले का क्या क्षेत्रफल है उसे अपने को सुमेलित करना है। तो यहाँ पर देखिए जैसलमेर, बाड़मेर, नागौर और पाली दिया हुआ है। इधर दिया हुआ है क्षेत्रफल किलोमीटर स्क्वायर में। तो जैसलमेर का जो क्षेत्रफल है, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला है राजस्थान का जैसलमेर, और जनसंख्या की दृष्टि से देखा जाए तो यहाँ की जनसंख्या बहुत कम है, तो 38401 इसका क्षेत्रफल है। इसके बाद है बाड़मेर के क्षेत्रफल की अगर बात की जाए तो बाड़मेर का क्षेत्रफल है 28387। नागौर का क्षेत्रफल है 17718 और पाली का है 12387। इस तरह से ये क्रम बनेगा। तो यहाँ पर ए में सेकंड, बी में फर्स्ट, सी में फोर्थ और डी में थर्ड आएगा। तो फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पर जो दिया हुआ है वही इसमें करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, सुमेलित कीजिए। जिलों की आकृति के आधार पर इनको सुमेलित करना है। दौसा, अजमेर, टोंक, भीलवाड़ा। दौसा, अजमेर, टोंक, भीलवाड़ा यहाँ पर दिए हुए हैं। अब यहाँ पर आकृतियां भी इनकी दी हुई हैं। तो दौसा की जो आकृति है वो है धनुषाकार आकृति दौसा की है। इसके बाद है जो अजमेर की आकृति है वो है त्रिभुजाकार, और टोंक की जो आकृति है वो पतंगाकार है और भीलवाड़ा की आकृति है आयताकार। इस तरह से ये जिलों की आकृतियां हैं और सेकंड ऑप्शन इसमें अपना करेक्ट होगा। इसके बाद है निम्नलिखित में से सही चुनिए। कथन दिए हुए हैं, दो कथन हैं। राजस्थान की पूर्व से पश्चिम की चौड़ाई 869 किलोमीटर है और दूसरा कथन है राजस्थान से उत्तर, राजस्थान के उत्तर से दक्षिण की लंबाई 826 किलोमीटर है। यहाँ पर चौड़ाई का वर्णन है, इधर लंबाई का है, ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर जो है कथनों की बात अगर की जाए तो दोनों ही कथन एकदम करेक्ट है। तो यहाँ पर ऑप्शन देख लेते हैं। ऑप्शन दिया हुआ है, पहला ही ऑप्शन इसमें सही है, ए और बी दोनों सही है। निम्नलिखित जिले अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर स्थित हैं। जो जिले अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर स्थित हैं वो जिले हैं एक तो है बाड़मेर, ये भी स्थित है, जैसलमेर भी स्थित है, गंगानगर भी स्थित है और बीकानेर भी स्थित है। और इनको इनके अवरोही क्रम में अपने को लगाना है। अवरोही क्रम में लगाना है तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले जैसलमेर, इसके बाद है जैसलमेर के बाद बाड़मेर आएगा, बाड़मेर के बाद गंगानगर और गंगानगर के बाद बीकानेर। ए ऑप्शन इसमें सही होगा। इसके बाद अपना अगला प्रश्न है, राजस्थान के स्तूपों के संदर्भ में सही तथ्य है। तो सही तथ्य है, एक तो यहाँ पर ये दिया हुआ है पहला कथन, पैराबोलिक बालू का स्तूपों का विस्तार संपूर्ण मरुस्थलीय क्षेत्र में है, इनके निर्माण में वनस्थलीय वनस्पति का उपयोग होता है, ये एकदम सही है। तारा बालू का स्तूप जैसलमेर के मोहनगढ़, पोकरण क्षेत्र तथा गंगानगर के सूरतगढ़ क्षेत्र में मिलते हैं। यहाँ बालू का स्तूप श्रृंखलाबद्ध पाए जाते हैं तथा इनकी ऊंचाई 10 से 25 मीटर तक होती है। ये भी कथन एकदम सही है। अवरोधी बालू का स्तूपों का निर्माण किसी अवरोध के कारण उत्पन्न जमाव से होता है। यह अवरोध झाड़ी, पेड़, भवन या पहाड़ी आदि के कारण हो सकते हैं। पुष्कर, बूढ़ा पुष्कर, नाग पहाड़, बिचून पहाड़, जोबनेर एवं सीकर की पहाड़ियां इसी प्रकार के टीलों को जन्म देती हैं। उपयुक्त सभी, यहाँ पर जो है ये सारे ही कथन एकदम सही हैं। तो दोस्तों ये थे राजस्थान जीके से जुड़े मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और आज का जो ये टॉपिक था भौगोलिक परिदृश्य, इस टॉपिक से जुड़े और भी प्रश्न अपन करेंगे। इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much, thanks for watching.